हेलो दोस्तो नमस्कार तो चले दोस्तो फिलाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सो दोस्तो अब हम लगा चुके बिलकुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के उपर एंड फिलाल अगर हम लोग आप बात करेंगे शुरुआत में तो सबसे पहले अमेरिकन बाजार आप देख सकते हैं लगबग 400, 4500, 4500 पॉइंट के हम लोगों को गिरावट देखने को आपे मिल रहें डेफिनेटली यह प्लस माइनस यहाप चलता रहेगा विडियो अपलोड होते होते यह शायद से स्तीती बदल सकती है उपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है यह भी आप लोगों को यह पर पता है प्लस अगर हम लोग यहाप बात करें दोस्तों तो इसके पीछे के बहुत सारे कारण है वो मैं अभी एक-एक आप लोगों के सामने आपे रखने वाला हूँ बड़ उससे पहले भी आप देख सकते हैं अमेरिकन बाजार का फ्यूचर वो भी हम लोगों को लगो 500-500 पॉइंट के आसपास यहाप प्रेशर में देखने को आपे मिल रहा है सो दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को यहापे बता है था किसी को पता है कि महेंगाई वहाँ पे बहुत जादा है और जिस तरीके का इंफलेशन देखने को आपे मिल रहा है उस तरीके का बहुत बड़ा रेट हाइक भी आने वाले समय में वहाँ के FOMC की बेटक में भी हम लोगों को देखने को आपे मिलने वाला है इससे रिलेटेड भी अभी कोई बात यहाँ पे छुपी नहीं है पर जैसे मैंने आप लोगों को बता है कि आज की दिन की अगर हम लोग आपे बात करे तो यह जो प्रेशर है वो सिर्फ यह इंफलेशन की जो रिपोर्ट रिलीज हुई है इससे रिलेटेड दोस्तो बिलकुल भी नहीं है जैसे मैंने आप लोगों को अल्रेडी बता है था कि हमारा भी मार्केट आकरी शड़ों में यहाँ पे प्रेशराइज होते वे देखने को मला था इसके पीछी का में रीजन है यूरोपियन मार्केट यूरोपे आप देख सकते हो अलड़ी यहाँ पे अच्छी खासी तबाही देखने को मिले दोस्तों ज़स्ट यहाँ पे आप देख सकते हो धाई-डाई परसेंट से जादा हम लोगों को अप दोसरे है अगर हम लोगों को पता है सो reason already आप लोगों को पता है पुतीन ने बहुत बड़ी warning देखे रखी हुए Sweden, Finland के उपर कभी भी attack हो सकता है हाला कि depend करता है कि इस attack को रोकना है ये उनी country के उपर क्योंकि उन्हें ने कहा कि अगर कोई भी military action वहाँ पे मतलब कोई भी base अगर उन country में बनता है NATO का तो हम लोग हमारे defense के लिए जैसे Ukraine के उपर attack किया हम यहापे बिना सोचे समझे किसी की भी permission नहीं लेंगे सीधा इन country के उपर military action लेंगे ये मैं नहीं के रहू मिश्टर पुतीन ने ये सारी बाते already आपे clear की है इसी के चलते Russian market में भी तबाई देखने को मिली और इसी के चलते European market में भी pressure देखने को मिला और इसी के चलते अभी American bazaar भी हम लोग को जबरदस गिरते वे देखने को मिल रहा है मैं अगेन केना चाहूँगा दोस्तों market में plus minus होता रहता है शाइट से video upload होते वग स्तीती बदल सकती है पर जरूर as a investor also हम सभी लोगों ने इस खबर के उपर क्या करना चाहिए focus बना के रखना चाहिए and आप लोगों को पता है कि यहापे हम लोगों ने क्या करना चाहिए yes crude oil के उपर भी simultaneous ने अपनी निगाए यहापे इसके उपर रखनी चाहिए क्योंकि जितना यह ऐसे ही pressurize वाले खबरे यहापे आते रहेंगे crude oil यहापे हम लोग कह सकते जो हर कोई सपना देख रहें कि 100 को कप टच करेगा यहापे हम लोग बात करें डॉलर के हिसाब से प्रती बैरल तब जाके बहुत बड़ा massive गिरावट होगा बट इस तरीकी की खबरे crude oil को 100 तक लाने में बहुती मतलब हम लोगों को मुश्किलाठ यहापे होती भी देखने को मिल सकती है so definitely American Bazaar फिलाल तो हम लोगों को इस तरीकी से चलते भी देखने को मैं आशा करेंगे कि आपे गिरावट और ना हो, comeback हो जाए तो एक थोड़ा सा relief यहापे हो सकता है तीके यह तो हो गए पहली वाली खबर, अभी आजाते दोस्तों second important खबर के और जिससे related कल मिरे आखरी वीडियो में भी एक important point कवर किया था, yes, महाराष्ट्रा अगर हम हमारे इंडिया की बात करे, भारत की बात करे, तो महाराष्ट्रा हम कह सकते कि एक बहुत ही important state है, और वहाँ पे अभी हम लोग को सरकार पूरी तरीकी से change होती भी देखने को आपे मिल चुकी है, so definitely मैं again कहना चाहूंगा as a individual, हर किसी का अपना-पना opinion अलग हो सकता है, but market को अभी क्या लगता है क्योंकि अगर हम लोग देखे, कल के दिन हम लोगोंने late night खबर देखी थी, कि जो current वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर थे, उद्दाव ठकरे जी, उन्होंने यहाँ पर क्या किता, resignation दिया था, then उसके बाद अभी हम लोगों को एक नया news यहाँ पर देखने को मिल रहा है, आप सभी लोगों को पता है, महराष्टा में अभी हम लोगों को एक नया CM यहाँ पर मिलते हुए, देखने को यहाँ पर मिल रहा है, आप देख सकते हैं, उनका नाम भी आपको पता होगा, एकना चिंदे जी, so definitely हम लोग कह सकते हैं, बह कल हम लोगों को जरूर देखने को आपे मिल सकता है, जरूर कल हम लोगों ने यहाँ पर इस पॉइंट को भी क्या करना है, फोकस में बना के आपे रखना है, जैसे मैं इस टॉपिक से कोई भी पॉइंट रख देता हो, कमेंट सेक्शन में तो आप लोगों को पता है, फाइ कुछ projects ऐसे थे जो कि पुराने सरकार के अंडर हुआ करते थे, वो हम लोगों को completely चलते वे देखने को नहीं मिल रहे थे, वो वापस हम लोगों को चलते वे देखने को मिलेंगे, इस प्रकार की report देखने को मिलेंगे, इसके चलते कौन-कौन से stock से, जो कि अगर आप study करना चाते हो, तो आप चाहो तो उनको radar के उपर रख सकते हो, वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, मैं again कहना चाहूँगा, ये कोई recommendation वाली बाते नहीं है, ये आप लोग को सीखने के लिए, ये सारी बाते में आप लोग के सामने रख देता हूँ, ज अगर हम लोग बात करें, तो metro से related भी बहुत सारे projects हम लोग को यहाँ पर अटकते भी देखने को मिलेते, वो भी यहाँ पर स्टार्ट होते भी देखने को मिलेंगे, जिसकी costing somewhere around 30,000 करोड से भी जादा है, सभी कि अगर हम लोग मिला कर बात करें तो, प्लस अगर यहाँ पर देख लिया, जम कर लिया, जो कि बहुत सारे retail investor का इसी प्रकार का हम लोगों को nature देखने को मिल जाता है, सबसे पहले Larson and Tubro इस company को इस news का ज़रूर फाइदा यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि maximum bullet train की अगर हम लोग बात करें, ultra tech cement की अगर हम लोग बात करें, bullet train से related, अगर किसी के पास contract था, so ultra tech cement, L&T के पास हम लोगों को यह सारी चीज़े देखने को मिलती थी, plus अगर हम metro से related भी बात करें, तो L&T and road से related, अगर हम लोग आपे बात करें, तो Reliance Infra, अभी यह company, obviously, मैं recommendation दूँगा, ऐसे company से related, बिल्कुल भी नहीं, बट यह सिर्फ news आप लोगों को cover क करने के लिए, यह आपको जरू कहना चाहूँगा, इन companies के पास यह project है, तो जरूर यहापे हरी जंडी अगर इन projects को वापस मिल जाती है, वापस वो unlock हो जाते है, तो जरूर इन companies में तेजी आ सकती, बट जैसे मैंने का maximum chart pattern चेक कर लेना, तो देख लो, यह तो company क्या investable है, बट नहीं, रिटर इस्टर emotionally होके, directly enter कर लेंगे, यह सोच के चलो, अभी 90 का 900 हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी करना नहीं है, यह सिर्फ सिखाने के लिए में आप लोगों के सामने, ऐसे stock यह आपे लेके आता हो, बाकी सारी चीज़े, 7 parameters जैसी चीज़े, और कैसे और आपको सिखा चुका हो, Siemens जैसे company को इस news का फाइदा हो सकता है, जे कुमार की अगर हम लोग आपे बात करें, सारे infrastructure से related दोस्तों यह जो project अटके होए थे, वो हम लोगों को unlock होते वे देखने को मिलेंगे, तो इन companies को यह आपे फाइदा हो सकता है, भेल की अगर हम लोग ब पाता होना चाहिए, PNC, Infratech आप देख सकते हैं, यहापे भी maximum chart pattern देखोगे, तो ओके-ओके देखने को मिल रहा है, इन stocks को study करना है, दोस्तों में again कहना चाहूंगा, मतलब request बार-बार करना चाहूंगा, दोस्तों प्लीज, यहापे directly जाके खरीद लेते हैं, बहुत सारे बिना सोचे समझे कुछ भी, तो ऐसा बिलकुल भी आपे करना नहीं, यह सिर्फ आपको study करने के लिए, लिंक करने के लिए, यह सारी चीजे में आप लोगों को बता रहता, ठीक है, नेक्स्ट आजाते हैं दोस्तों, very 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 important point के उपर, एक ऐसे company के promoter, जो लगातार माल बेच चुका है, so definitely यह बिलकुल भी अच्छी बात यह आपे नहीं मानी जाती है, और उस company का नाम है page industry, वैसे तो देखा गया, price देखकर है, retail investor इन companies को कभी study भी नहीं करेंगे, जो कि एक बहुत गलट attitude है, जितना आप अच्छे अच्छे companies को study करोगे, चाए नहीं भी खरीदना ह फिर भी, तो ही आप market में progress करोगे, 40,000 का है, 80,000 का है, इसलिए हम लोगों stock को देखेंगे भी नहीं, तो यह बहुत गलत बात है, so page industry आप सबी लोगों को यहापे पता है कि कौन सा brand यहापे famous है, इससे related, anyways, so क्या page industry इससे related बरबाद हो जाएगा, बरबाद तो नहीं होगा इस जिस तरीके से promoter aggressively sale कर रहे, यह company हर किसी के radar के उपर यहापे आ चुकी है, so definitely अगर आप चाहो तो इस company के उस हिसाब से study करने के लिए अपने focus में आपे रख सकते हो, so यह एक important point था, जो कि आप लोगों बिल्कुल भी भूलना नहीं चाहिए, so दोस्तों जितने भी important बा वो जहलना पड़ेगा, second खबर का impact आपको क्या लगता है, कि यहापे market इसके प्रती क्या react करेगा, जो सरकार हम लोगों को बदलते वे देखने कमड़ा है, जरू genuinely अपनी राहे यहापे रख लेना neutral रहे थे हुए, and third अगर हम लोग बात करे, page industry से related भी आपको क्या लगता ह यह company अच्छी है या फिर बुरी है, यह जरू आप चाहो तो अपनी राहे comment section में आपे रख सकते हो, so जितना हो सके important बाते हों को यहापे मैंने cover किया है, video अच्छा लगे, efforts अच्छे लगे, तो चाहो तो like and share भी कर सकते हो, so that's it, thank you very much दोस्तो, we will be meeting our next video, तब तक के लिए, बाइ बाइ